बुधवार को आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रानी अग्रवाल मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले के दौरे पर थीं, जब वे पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक लेकर उन्हें आगामी चुनाव के लिए तैयार कर रही थीं। इसी दौरान पार्टी के कई कार्यकर्ताओं ने आम आदमी पार्टी को त्याग दिया। आम आदमी पार्टी के लगभग 100 से ज्यादा कार्यकर्ताओं ने दावा किया है कि वे पार्टी में अमित भटनागर और पुष्पेंद्र पटेल की ताजपोशी के कारण नाराज हैं और पार्टी छोड़ रहे हैं। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपनी नाराजगी प्रदेश अध्यक्ष रानी अग्रवाल के सामने भी रखी और अमित भटनागर व पुष्पेंद्र पटेल को पार्टी से हटाने की मांग की। आम आदमी पार्टी के नाराज कार्यकर्ताओं से हमारे संवाददाता विनोद मिश्रा ने बात की। सुनिए नाराज कार्यकर्ताओं की नाराजगी की वजह क्या है और इन्होंने आम आदमी पार्टी को क्यों छोड़ दिया।
मैं चंदला से हूँ, जिला से सचिव के पद पर हूँ। पार्टी ने मुझे जिला का सचिव का पद दिया, उस उस उसके हिसाब से मैं काम कर रहा था।
आपने क्यों इस्तीफा दिया? क्या वजह है? कितने लोगों ने इस्तीफा दिया?
इस्तीफा अंदाज़ा अपने अस्सी परसेंट लोगों ने, पुराने कार्यकर्ताओं ने, सभी लोगों ने साइन करके सामूहिक इस्तीफा दिया है।
क्यों?
इसलिए दिया कि जो नए नए लोग आते हैं तो पुरानों को भूल रहे हैं, ना उनको कहीं मान मर्यादा, ना कोई पार्टी की गाइडलाइन, उनको तो पता नहीं है। और हम लोग गाइडलाइन से चलने वाले तो हमारी चलती नहीं है। मतलब सभी कार, किसी कार्यकर्ता से फ़ोन करके इस्तीफा मांगा जाता है और किसी की मतलब बेइज्जती कर दी जाती है। जो हम हमारे वर्तमान में जिलाध्यक्ष,
आप किन लोगों को पार्टी से निकालना चाहते थे? आप लोगों की जो बात है क्या है?
दो जिलाध्यक्ष और अमित भटनागर जी, इन लोगों ने जब भी आते हैं अमित भटनागर जी तो यही तोड़ फोड़ की राजनीति, जो उनकी सुनेगा उनके नीचे नीचे करेगा तो उनको पार्टी में है, नहीं तो उन, उनको इग्नोर कर दिया जाता। चाहे वो पुराना कार्यकर्ता हो, चाहे पार्टी से दिल से जुड़ा हो, चाहे तन मन धन से जुड़ा हो, उनसे कोई मतलब नहीं है। उनके नीचे नीचे जो काम करेगा वो वो वही पार्टी में रहेगा। उनका।
जी, आपका शुभ नाम?
राजू खान।
राजू खान जी, कहाँ से हैं आप?
मैं खजुराहो से हूँ और खजुराहो लोकसभा जो है उसका मैं सचिव हूँ वर्तमान में।
आप पार्टी से?
जी।
आप आप लोग क्यों इस्तीफा दे रहे हैं, क्या वजह है?
मेरा इस्तीफ़ा देने का कारण ये है कि जैसे कि घर में कोई बहू आती है तो सास के ऊपर अधिकार ना जमाए, और जो हमारे पुराने कार्यकर्ता हैं या पुराने पदाधिकारी हैं, इतनी अच्छी आम आदमी पार्टी चल रही थी पूरे छतरपुर ज़िले में, और उन लोगों ने जो आके, नए लोग जो आए हैं, उन लोगों ने आके खपरेल का काम किया है, सजने वाला खपरेल जो डिज़ाइन बनता है, और नींव के पत्थर को भूल जाना, ये तो मकान पूरा गिर गिरेगा ही। और इसी हालत में मकान का मकान का ध्वस्त होना लगभग तय है, क्योंकि हमारे पुराने जो नींव के पत्थर हैं उनको निगलेक्ट किया जा रहा है, उनका अपमान किया जा रहा है। एक अहरबार बच्ची का मंच पे अपमान किया गया, कलसी साहब के सामने अपमान किया गया। और
जो ये बच्ची थी, पार्षद थी, उसी की बात कर रहे हैं?
हाँ, उसी की बात कर रहे हैं।
क्या क्या हुआ उसके साथ?
उसके उसके साथ ये हुआ कि उसको सामने चेयर पे बिठाया गया और मंच पे बिठाया गया दूसरे नए लोग लुच्चे लफंगों को। मैं तो यही बोलूँगा कि लुच्चे लफंगे, जबकि वो प्रदेश लेवल की पदाधिकारी है, उसको बिठाना चाहिए मंच पे। और कुछ महिला थी जो पुरानी कार्यकर्ता थी, उन लोगों को मंच मिलना चाहिए। पर कलसी साहब के कार्यक्रम में उनको दिव्या को अलग कर दिया गया, दिव्या रहवार को, जबकि वो पार्षद भी है, कम उम्र की है और प्रदेश में पद पर है, प्रदेश का पद है।
यदि आप लोगों को पार्टी मनाती है, क्या आप लोग पुनः पार्टी में काम करेंगे?
हमारी शर्त है कि अध्यक्ष को और अमित भटनागर जी को बदला जाए। अगर एक बात बताइए श्रीमान, महिला सम्मान होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि मणिपुर में अमित भटनागर जी महिलाओं के सम्मान में, मणिपुर की महिलाओं के सम्मान में भोपाल में नाटक कर रहे हैं, दिखावा कर रहे हैं, ये महिलाओं के वो सम्मान में हैं। फिर एक तीन सौ चौवन की केस भी तो लगा उनके ऊपर। नेहा सो, सॉरी वो शोभा सोनी का केस सिटी कोतवाली में रजिस्टर्ड है, फिर महिला सम्मान कहाँ गया?
किसके ऊपर रजिस्टर्ड?
अमित भटनागर के पास ऊपर सिटी कोतवाली में।
यदि यदि आप लोगों की पार्टी इस तरह से खेमे में बढ़ जाएगी तो पार्टी को कितना नुकसान होगा? क्या
पार्टी का नुकसान होना चाहिए। पार्टी अपना जबरदस्ती का हम लोगों के ऊपर थोक रही सेंट्रल टीम को। सेंट्रल टीम को ये नहीं पता कि छतरपुर में, राजनगर में, बड़ा मलहरा में, महाराजपुर में, नौगांव में चाय कहाँ मिलती अच्छी। इनको जब चाय की दुकान नहीं पता तो वो क्या हमारे क्षेत्र में मंजला, टोटा, गली मोहल्ला हम लोग जाते हैं वहाँ पर, उनको क्या पता कौन कार्यकर्ता क्या करता है, कौन कार्यकर्ता कैसे पेट्रोल डलाता है। अगर हम पचास रुपए का पेट्रोल डलाते हैं तो पचास का पीछे बैठने वाला डलाता है, तब हम लोग क्षेत्र में जाते हैं।
किस तरह से आप लोग क्यों इस्तीफा दे रहे हैं, क्या वजह है?
क्या कि हम लोग पुराने कार्यकर्ता हैं, पुराने कार्यकर्ता जो नए बने हैं, जो नए अध्यक्ष बना है, जिला अध्यक्ष बने हैं और अमित भटनागर प्रदेश सचिव बने। अमित भटनागर को छः साल से निष्कासित कर दिया गया था। अभी अभी आए हैं, चुनाव के समय आएंगे फिर चले जाएंगे। और पुष्पेंद्र पटेल एक अतिथि शिक्षक है, उनको बना दिया। उनके किसी पुराने आदमी को सम्मान नहीं करना, महिलाओं को सम्मान नहीं करना, किसी भी तरह का जितना गोपनीयता भी जूम साहब आए तो वो इतना गोपनीयता रखे, आज के प्रोग्राम का पूरा गोपनीयता रखे, किसी आदमी को न बुलाना, मीटिंग में न बुलाना, तो हम लोग उनसे रुष्ट हैं। रानी अग्रवाल जी को अपन लोग यही बोले, सभी लोग कल भी सैकड़ा आदमी ने इस्तीफा दिया, यही बोला कि इन दोनों को हटा दिया जाए। यदि इन दोनों को हटा देते हैं तो हम लोग इस्तीफा के हम लोग काम करने के तैयार हैं, यदि नहीं हटाते तो हम लोग इस्तीफा स्वीकार कर लिया जाए।
जैसे कि पार्टी की गाइडलाइन है क्या ऐसी कि जो पिछले चुनाव में जो चुनाव लड़े हुए थे, यदि कम वोटों से वो हारे हुए हैं, मतलब या ज़्यादा वोटों से हारे हुए हैं, तो क्या पार्टी उनको निष्कासित करेगी, ऐसा कुछ है पार्टी में?
नहीं, पार्टी का ऐसा कुछ नहीं है, तो पार्टी के सब कार्यकर्ता हैं। ये पार्टी का ऊपर लेवल का विचार है कि उसे क्या करेंगे, उसमें तो मैं कुछ नहीं बोलूँगा। मैं तो इतना कहूँगा कि पार्टी को सबको मिल के चलना चाहिए। यदि वो अध्यक्ष को नहीं हटाते तो हम लोग दूर रहेंगे, काम नहीं करेंगे या होल्ड में रहेंगे।
पार्टी में देखा जा रहा है, जैसे कि आपने कहा है कि नए पार्टी के जो नए पदाधिकारी हैं उनको ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है, ऐसा कुछ है क्या?
हाँ है, जो नए आदमी हैं उनको जो उनको ज्ञान नहीं है कुछ किस तरह के पार्टी। हम लोग जो है ज़मीन को बेस बना के चला है, इतना मेहनत किया है, करीब एक दो साल से चार साल से लोग मेहनत कर रहे हैं, उनको किनारे कर दिया, नए नए आदमी आ गए।
आप भी किसी पार्टी से, मतलब इसी पार्टी से किसी विधानसभा को लेकर आप मांग कर रहे थे क्या?
मैं छतरपुर विधानसभा के टिकट की दावेदारी कर रहा हूँ।
आप लोग क्यों इस्तीफा दे रहे हैं? क्या
हूँ छतरपुर से, लेकिन मेरा पद है लोकसभा टीकमगढ़ से संयुक्त सचिव का।
क्यों इस्तीफा दे रहे हैं आप लोग?
हम लोग सिर्फ इसी से अनियमितताओं के कारण कि जो नए नए लोग आए हैं, ये ज़बरदस्ती हम लोगों के ऊपर थोपे जाते हैं, ज़बरदस्ती वो किया जाता है। कोई बाहर से पदाधिकारी आता है, उसकी कोई जानकारी नहीं दी जाती, कोई बात नहीं की जाती उसके बारे में, ना बताया जाता। उसको छुपा छुपा के रखते हैं कि बात ना करना, ये लोग इनसे कोई बात ना हो जाए, मनमुटाव वाली बात ना कहें।
कितने कार्यकर्ता हैं आप लोग लगभग?
हम लोग सत्तर से सौ आदमी के बीच में हैं जो असंतुष्ट हैं।
ये, ये छतरपुर जिले से ही जो छह विधानसभा है, उन विधानसभा के लोग यदि जो कहते हैं कि चार लोग तो हैं ही, और उसके बाद ये लोग यदि कट जाएंगे तो किस प्रकार से मध्य प्रदेश की तो ठीक है, छतरपुर जिले की क्या स्थिति होगी?
हाँ छतर हाँ छतरपुर। हाँ, विनोद भैया, पहले तो ये देखा जाए कि जो पिछला जो नगर पालिका चुनाव हुआ था, इस नगर पालिका चुनाव में जिन लोगों ने पार्टी के लिए वोट के इकट्ठा किया, पार्षद जितवाए, सब कुछ किया, आज उन्हीं लोगों को दरकिनार किया जा रहा है। और जो जिनको दरकिनार किया जा रहा है वो कहीं ना कहीं असंतोष रहेगा।
सामूहिक रूप से आप लोगों ने इस्तीफा दिया है?
हाँ, सामूहिक रूप से इस्तीफा दिया है, सामूहिक रूप से बोला है हम लोगों ने।
किसके सामने आपने इस्तीफा दिया है?
रानी जी के सामने इस्तीफा दिया है, वो प्रदेश अध्यक्ष हैं हमारी, उनके सामने दिया है।
कौन है वो, किस पद पे हैं?
और हम लोगों ने अपने पद से इस्तीफा दिया, लेकिन अगर कार्यकर्ता कहेंगे तो कार्यकर्ता हम लोग बने रहेंगे।
प्रांतीय अध्यक्ष जो रानी अग्रवाल जी आई हुई हैं, उनके सामने लगभग 80 से 90 लोगों ने, जो पदाधिकारी हैं, उन लोगों ने सामूहिक रूप से इस्तीफा दिया है और मांग की है कि यदि जो जिलाध्यक्ष हैं उनको नहीं हटाया गया और अमित भटनागर जी को यदि पार्टी से निष्कासित नहीं किया गया, और निष्कासित होने के बाद भी एक बार शायद पूर्व में निष्कासित भी कर दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी उनको पद से नहीं हटाया गया है, जिसको लेकर इन लोगों ने नाराजगी व्यक्त की है। पेपर टाइम के लिए विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।